All right, अगर आप लोग बग हंटिंग को डीप में करते हो, यानी कि अंदर घुस घुस के करते हो ना, तो आप लोगों के बग्स को फाइंड करने के चांसेस बढ़ जाते हैं, आपको बड़े बड़े vulnerabilities मिल सकते हैं। तो ये करना कैसे है, ये सबसे बड़ा सवाल है। तो आज इस वीडियो को अगर आप एंड तक देखोगे, मैं इस वीडियो के अंदर एक hackerone के live टारगेट के ऊपर आप लोगों को ले जाऊंगा, रियल टारगेट, और उसके ऊपर ले जाकर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप आपकी खुद की मेथडोलॉजी, आपको कोई नई मेथडोलॉजी नहीं अपनानी है, आपकी जो खुद की मेथडोलॉजी है उस मेथडोलॉजी को किस टेक्निक से करना है, किस प्रकार से उसको आगे ले जाना है कि आप लोग बग हंटिंग के डीप में घुस सके, किसी टारगेट के डीप में जा सके और वहां से बड़ी बड़ी vulnerabilities निकाल सके। तो ये वीडियो को देखते रहना। अगर वीडियो एंड तक पसंद आती है तो मेक श्योर आप इस वीडियो को लाइक और कमेंट करें, तब जाकर मैं ऐसी और वीडियोस लेकर आऊंगा। अगर जितने ज़्यादा लाइक्स कमेंट्स आएंगे उतने ऐसे और बग्स को फाइंड करने के वीडियोस आप लोगों के लिए मैं लेकर आता रहूंगा। तो ये वीडियो को स्टार्ट करता हूं बिना किसी देरी के। Welcome back to Spin The Hack, this is cyberzeel और ये वीडियो है how to go deep into bug hunting. So without further ado, let's exploit. Okay, तो यहाँ पर मैं एक टारगेट को चूज करूंगा, जो टारगेट है A T N T dot com, जिसका डोमेन है A T T dot com. इस डोमेन के ऊपर मैंने अपने बग हंटिंग career के अंदर बहुत टाइम तक इसके ऊपर vulnerabilities फाइंड करी है, इसके ऊपर मैंने टाइम स्पेंड करा है अप्रॉक्सीमेटली टू टू थ्री मंथ्स। तो मैं इस टारगेट को बहुत ही अच्छे से जानता हूँ और इसको मैं हर बार एज एग्जाम्पल आप लोगों के लिए यूज़ करता हूँ, क्योंकि मैं इस टारगेट को पहचानता हूँ, मैंने इस टारगेट के ऊपर अच्छे से इन्फॉर्मेशन गैदरिंग वगैरह करा है, तो मैं उन्हीं मेरे एक्सपीरियंस से आप लोगों को चीज़ें बताता रहता हूँ हर एक वीडियोज़ के अंदर। तो अभी मैंने एक टारगेट को पकड़ा A T N T dot com, जो आपको hackerone पे देखने को मिल जाएगा। अगर आप hackerone पे जाकर A T T dot com search करेंगे तो आप लोगों को ये वाला जो टारगेट है वहां पर देखने को मिल जाएगा। अब मैं जब बग हंटिंग करता था तो मैं किसी भी डोमेन के सब डोमेन को फाइंड करने के लिए दो तरीके यूज़ करता था। अगर मेरे को फटाफट सब डोमेन फाइंड करना है तो मैं जाता था ये वाली वेबसाइट, जो कि मैं आप लोगों को स्क्रीन पे दिखा रहा हूँ। उस वेबसाइट का नाम है sub domain finder dot C nine nine dot N L, जिसकी लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा। तो मैं इसके ऊपर जाता था अगर मुझे फटाफट से सब डोमेन फाइंड करना है। लेकिन अगर मेरे पास टाइम है तो मैं टूल्स यूज़ करता था, जैसे कि अमास, सब फाइंडर, उन सारे टूल्स को मिक्स करके मैं एक सब डोमेन एनुमरेट करता था। उसकी वीडियो मैंने पहले से बना रखी है, आई बटन में लिंक दे दूंगा। तो मैंने यहाँ पर जाकर हमारा जो अभी इस वीडियो का टारगेट है ए टी टी डॉट कॉम, उसके सब डोमेन्स को सर्च कर दिया। इसके ऊपर आप फ्री में सब डोमेन सर्च कर सकते हैं, राइट। मैं यहाँ से किसी भी एक सब डोमेन को पकड़ता हूँ तो मैं थोड़ा बीच के पोर्शन में चला जाता हूँ ताकि हम लोगों को कोई अच्छा सा सब डोमेन देखने को मिल जाए। So I will go more down, let me just find a good sub domain if we can.
ओके, यहाँ से हम पकड़ते हैं। Okay, so let me just go with, let's go with enroll D P dot A T T dot com. Okay, तो मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ इसके ऊपर enroll dot D P dot A T T dot com. Okay, अब ये मेरे पास सामने नई चीज़ आ चुकी है, मुझे कुछ नहीं पता है। मैं आपको मेरे खुद के एक्सपीरियंस से अब ये चीज़ बताने जा रहा हूँ कि हम कैसे इसके अंदर डीप घुस सकते हैं। अगर मैं आपकी जगह पर यहाँ पर होता तो मैं क्या करता, ठीक है। यहाँ तक तो आप में से सारे लोग पहुँच सकते हैं, एक सब डोमेन तक तो आप में से काफ़ी सारे लोग पहुँच जाते हैं, लेकिन अब इसके बाद जो आपकी मेथडोलॉजी है, जो आप करते हो इसके ऊपर, उसको कैसे करना है वो मैं बताता हूँ। अब अगर मैं आपकी जगह पर यहाँ पर होता ना तो मैं क्या-क्या चीज़ें करता यहाँ पर। तो मेरी जो मेथडोलॉजी है उसके अंदर मैं सबसे पहले इसके डायरेक्टरी ब्रूट फोर्सिंग करता हूँ। मैं पहले सब डोमेन को देखता हूँ, मैं देखता हूँ कि क्या है इसके ऊपर। तो मुझे यहाँ से देखने को मिल रहा है ये एक माइक्रोसॉफ्ट का कोई पेज है, इसका जो लिंक है वो कहीं माइक्रोसॉफ्ट 365 के साथ है। ये कोई एनरोलमेंट पेज है, यहाँ पर नीचे इंस्ट्रक्शंस दे रखे हैं, जहाँ पर लिंक दे रखी है एंड्रॉयड आईओएस, एंड्रॉयड आईओएस की, यहाँ पर कुछ नंबर्स दे सके हैं, दैट्स इट. इसके अलावा यहाँ पर कोई बटन वगैरह कुछ भी नहीं है, ठीक है। बस ये लिंक्स है जो कि मुझे ले जाएगी एंड्रॉयड के पेज के ऊपर, आईओएस के पेज के ऊपर, दैट्स इट, ठीक है। तो अब मैं क्या करूंगा, मैं किसी भी एक पेज को पहले विजिट करके देखूंगा, ठीक है। मैं दो पेज को विजिट करता हूं, एक एंड्रॉयड का इंस्ट्रक्शन दे रखा है, एच टी एम एल का पेज है, मैं एक पी डी एफ यहाँ पर जनरेट होती है जो कि आईओएस की है, ठीक है। तो अभी मेरे दिमाग में दो चीज़ तो घुस गई कि भाई यहाँ पर पी डी एफ एक है, यहाँ पर एक डायरेक्टरी है, एक आ, फाइल है जो है एच टी एम एल की, ठीक है। तो अब मैं क्या करूँगा, अब मैं सबसे पहले यहाँ पर डायरेक्टरी ब्रूट फोर्सिंग करवाऊंगा, ठीक है। I will do directory brute forcing over here, ठीक है। तो डायरेक्टरी ब्रूट फोर्सिंग करने के लिए मैं टूल यूज़ करता हूँ। मैं सबसे पहले इसको कॉपी कर लेता हूँ। uh, मैं जो टूल यूज़ करता हूँ वो है डायरेक्टरी सर्च। तो मैं अपने टर्मिनल में आ जाता हूँ और मैं यहाँ पर डायरेक्टरी सर्च को चला लेता हूँ, ठीक है। और यहाँ पर हमारा जो टारगेट है उसको पेस्ट कर देता हूँ and let me just go with the directory brute forcing. Directory brute forcing को होने देते हैं, हम देखते हैं डायरेक्टरी ब्रूट फोर्सिंग हमें क्या देता है। इसके बाद एक एक स्टेप जो होंगे वो मैं बता रहा हूँ आपको वहाँ पर कि आप कैसे इसको पकड़ पकड़ के एक लिंक बनाकर आगे बढ़ सकते हैं। तो इसको खत्म हो जाने देते हैं और फिर हम देखते हैं आगे हम क्या कर सकते हैं। सो एट दिस स्टेज मुझे यहाँ पर डायरेक्टरी ब्रूट फोर्सिंग का रिजल्ट देखने को मिल जाता है। मेरे को यहाँ पर दो डायरेक्टरी ब्रूट फोर्स करने के बाद दो डायरेक्टरीज है जो कि मुझे 200 ओके दिखा रही है, बाकी की कुछ हैं जो 403 फोरबिडन दिखा रही है, ठीक है। तो मैं 403 फोरबिडन पे ध्यान नहीं दूंगा क्योंकि वो सारी की सारी जो है अब एक पर्सपेक्टिव होता है, ठीक है। फॉल्स पॉजिटिव को निकाल देना चाहिए। फॉल्स पॉजिटिव यानी कि क्या, मुझे दिख रहा है कि 403 फोरबिडन है, पॉसिबिलिटीज है वहाँ पर कुछ इंटरेस्टिंग हो सकता है, लेकिन जितनी भी 403 फोरबिडन है सभी की जो साइज़ है वो एक ही है। उसका मतलब है कि पॉसिबिलिटीज है वहाँ पर कुछ ज़्यादा होगा नहीं, तो हम वहाँ पर ध्यान देंगे नहीं अभी, ठीक है। एक बार आप देख लो अगर आपको देखना है कोई भी एक डायरेक्टरी को, क्योंकि वो सारी 130 बाइट्स की हैं, ठीक है, तो वहाँ पर कुछ ज़्यादा मिलने नहीं वाला है।
फिर मुझे एक दिख रहा है यहाँ पर 404 HTML। 404 HTML भी मेरे हिसाब से कोई ज़्यादा कुछ नई चीज़ नहीं होगी, वहाँ पर 404 नॉट फाउंड वाला पेज होगा। मेरे एक्सपीरियंस से मुझे ये चीज़ें पता चल जाती है, आपको भी पता चल जाती होगी, ठीक है। लेकिन यहाँ पर मुझे एक इंटरेस्टिंग चीज़ दिख रही है जिसकी साइज़ भी अलग है और वो 200 ओके है, जो कि है प्रॉक्सी डॉट पैक। अब मैं क्या करूँगा, प्रॉक्सी डॉट पैक को वहाँ पर जाकर देखता हूँ कि वो है क्या, ठीक है। So I will come over here और मैं यहाँ पर लिखूंगा प्रॉक्सी डॉट पैक और मैं एंटर करूंगा एंड I will wait कि ये मुझे क्या दिखाता है। इंटरेस्टिंग, इसने मुझे यहाँ पर एक एरर पेज दिखाया। पॉसिबिलिटीज है कि यहाँ पर आपको कुछ और भी देखने को मिल सकता है, बट जब मेरे को यहाँ पर एरर पेज दिख रहा है तो I can see it is an Apache server, जो कि यहाँ पर लिखा हुआ है अपाचे सर्वर चल रहा है इसके ऊपर। तो छोटी सी इन्फॉर्मेशन मुझे मिल गई कि भाई इसके ऊपर अपाचे सर्वर चल रहा है, ठीक है। कोई बड़ी इन्फॉर्मेशन नहीं है, ये आप एनमैप से भी निकाल सकते हैं। लेकिन हाँ भाई मुझे कुछ मिला यहाँ से तो मैं इसको अपने एक इन्फॉर्मेशन गैदरिंग वाले नोट्स के अंदर डाल दूंगा। आप नोट्स बना के रखिए, उसके अंदर इस चीज़ को डाल दीजिए, ठीक है। अब भाई मेरे को यहाँ पर दिख रहा है proxy dot P A C. अब मेरे लिए नया एक्सटेंशन है, पी ए सी क्या होता है, ठीक है। तो मैं क्या करूंगा, I will just go on Google. मैं गूगल पे जाने के बाद मैं सर्च करूंगा भाई what is proxy dot pack file, ये क्या होता है। तो शायद मुझे यहाँ से कुछ इंटरेस्टिंग देखने को मिल जाए, ठीक है। तो मैं यहाँ पर, मैंने जैसे बोला आपको डीप में घुसना है आप लोगों को, तो प्रॉक्सी डॉट पी ए सी मुझे नहीं पता है। Proxy dot P A C is a proxy auto configuration, is a JavaScript function that determines whether web browser request etcetera etcetera, ठीक है। सो मुझे नहीं लगता ये कोई इंटरेस्टिंग चीज़ है अभी हमारे लिए देखने के लिए। बेसिकली uh, ये कहना चाहते हैं कि ये एक जावास्क्रिप्ट फंक्शन है, ठीक है, एक जावास्क्रिप्ट की फाइल है जिसके अंदर एक जावास्क्रिप्ट का फंक्शन है, ठीक है, जो क्या करता है वो आपकी जो ब्राउज़र रिक्वेस्ट है उसके हिसाब से प्रॉक्सी को ऑटो कन्फिग कन्फिगर करता है। अगर वो आपकी ब्राउज़र की request H T T P और एच टी टी पी एस की है तो अलग तरीके से कन्फिग्रेशन करेगा, एफ टी पी की है तो अलग तरीके से कन्फिग्रेशन करेगा, ताकि आप एग्जैक्टली जहाँ जाना है वहाँ जा सकते हैं, ठीक है। तो पॉसिबिलिटीज़ हैं, मुझे लगता है यहाँ पर पॉसिबिलिटीज़ हैं कि हम इस यू आर एल के साथ अगर खेलें, ठीक है, अगर इसके साथ अलग अलग चीज़ें हम करें तो हम एक नए पॉइंट पे पहुंच सकते हैं, एक नए एंड पॉइंट पे पहुंच सकते हैं, क्योंकि ये जो proxy dot P S C file है वो आपको डायरेक्ट कर सकती है आपके हिसाब से, ठीक है। जिस तरीके से आप इसको ब्राउज करेंगे, जिस तरीके से इसके पैरामीटर्स के साथ खेलेंगे, तो ये प्रॉक्सी आपको ऑटो कन्फिग करके कहीं पर पहुंचा सकती है, शायद इंटरनल नेटवर्क में पहुंचा दे या फिर कहीं और डिवाइस कोई और एंड पॉइंट पे पहुंचा दे, लेकिन वो अभी हम करने नहीं वाले, ठीक है। अभी हम क्या करते हैं, वो हमारे लेटेस्ट स्टेज का पार्ट है, इसको अभी आपको लिख लेना है कहीं पर कि I found a file proxy dot P A C on this sub domain while doing directory brute forcing. ये नोट डाउन कर लो, फ्यूचर में आपको काम लगेगा कहीं ना कहीं पर, ठीक है। अब मेरी मेथडोलॉजी का दूसरा स्टेप होता है, मैं यहाँ पर डायरेक्ट ब्रूट फोर्सिंग करता हूँ, then I will scan for Nmap, ठीक है। तो मैं इसी डोमेन को एनमैप करवाता हूँ। लेकिन अब एनमैप करवाने से पहले मेरे दिमाग में अभी कुछ आ रहा है, ठीक है, अभी तुरंत मेरे दिमाग में ऐसा आ रहा है कि let me just first do N S lookup. मैं एन एस लुकअप करवाता हूँ। मेरे दिमाग में ऐसा क्यों आया, क्योंकि ये प्रॉक्सी डॉट पी एस सी है, ठीक है। प्रॉक्सी डॉट पी एस सी का हमने डेफिनेशन पढ़ा, इसका मतलब है कि वो आपके प्रोटोकॉल के हिसाब से आपको कहीं और रिडायरेक्ट कर सकती है। तो पॉसिबिलिटीज़ हैं इस सब डोमेन के साथ और किसी आईपी एड्रेस और किसी एड्रेस का लिंकेज हो सकता है, तो वो हम एन एस लुकअप से पता लगा सकते हैं कि इस नेम सर्वर के ऊपर और कौन कौन से डोमेन्स जो हैं वो चल रहे हैं। So let just do N S lookup. तो मैं चलता हूँ यहाँ पर, मैं इसको क्लियर करता हूँ, ठीक है, और मैं यहाँ पर करूँगा N S lookup enroll dot D P. Let me just verify enroll dot D P dot A T T dot com. N S lookup मैंने यहाँ पर करवाया। जब मैंने एन एस लुकअप करवाया एज आर प्रेडिक्शंस, ठीक है, हम लोगों को देखने को मिलता है we can get two domains, ठीक है, और दो अलग अलग आईपी एड्रेस हमको देखने को मिल रहे हैं, एक ये वाला और एक ये वाला, ठीक है। तो अब पॉसिबिलिटीज़ हैं कि इन चार चीज़ों के ऊपर कुछ ना कुछ चीज़ हो सकती है, ठीक है। तो लेट जस्ट डू पिंग, ठीक है, हम पिंग करवा लेते हैं एक बार, ठीक है। तो पहले इसको पिंग करवाता हूँ, let just ping this once, ping possibilities हैं, ठीक है। तो रिक्वेस्ट टाइम आउट है तो यहाँ पर कुछ भी नहीं है। Okay, let just ping this one, हम इसको भी पिंग करवाते हैं, ओके, इसको भी पिंग करवा लेते हैं, ओके, इसका भी रिक्वेस्ट टाइम आउट हो गया, क्लियर करता हूँ। और अभी जो हमारे पास दो आईपी एड्रेस हैं उसको पिंग करवाते हैं, वो आईपी एड्रेस इसी डोमेन के होंगे, बट ऑलवेज रिमेंबर कि आप अगर आईपी एड्रेस और डोमेन आपके पास दोनों चीज़ें हैं, वो भले ही दोनों चीज़ एक ही है, लेकिन आपको दोनों को अलग अलग एनमैप करवाना है, अलग अलग पिंग करवाना है, क्योंकि डीएनएस और आईपी एड्रेस अलग अलग कई बार काम कर सकते हैं, ठीक है। तो पॉसिबिलिटीज़ ये हो सकती है, राइट। तो मैं इसको भी पिंग करवा लेता हूँ, I will ping this too. और इसको जब मैंने पिंग करवाया, इसका भी रिक्वेस्टेड टाइम आउट आया, इसको भी पिंग करवाता हूँ। देखो पॉसिबिलिटीज़ हैं, यहाँ पर रिक्वेस्ट टाइम आउट आ रहा है, लेकिन पॉसिबिलिटीज़ हैं जब आप इसको एक्सेस करें यूआरएल में with the help of H T T P S, ठीक है। So H T T P S के साथ एक्सेस करने पर शायद ये चीज़ आपको वहाँ पर देखने को मिल सकती है। तो लेट जस्ट ट्राई दिस. मैं एक आईपी एड्रेस को कॉपी करता हूँ और मैं इसको अपने ब्राउजर में ओपन कर लेता हूँ। ओके, हियर इंटरेस्टिंग थिंग, हम जब H T T P S के थ्रू इसको विजिट कर रहे हैं, ये हमको four zero three forbidden error message दे रहा है। इसको भी एक बार ट्राई कर लेते हैं, लेट जस्ट सी दिस. सब कुछ करना है, कुछ भी छोड़ना नहीं है, ठीक है। ये भी सेम ही दिखा रहा है, ये भी वही करेगा, मुझे ऐसा लग रहा है अब। सो लेट जस्ट ओके. तो हम लोगों को यहाँ पर एन एस लुकअप जब हमने करवाया तो हम लोगों को दो आईपी एड्रेस मिल गए, ठीक है। अब डोमेन को मैं हटा देता हूँ क्योंकि मुझे पता चल गया अब कि दोनों सेम है, लेकिन आपको करना है एक एक बार चारों चार को, ठीक है, आपके पास जितने भी हो उतने। तो मुझे यहाँ पर दो आईपी एड्रेस नए मिल गए। देखा मैंने मेरा अटैक सरफेस कैसे बढ़ा लिया, मैंने मेरा जो अटैक सरफेस है उसको एक सब डोमेन के थ्रू, इस सब डोमेन के थ्रू मैं इस अटैक सरफेस से दो नए अटैक सरफेस बना पाया, ठीक है। तो मैंने क्या किया, यहाँ पर मैंने अपने आप को एक्सटर्नल नेटवर्क से इंटरनल नेटवर्क की तरफ रिडायरेक्ट किया है। मेरे पास दो नए एंड पॉइंट्स हैं, ये दो, दो जो नए एंड पॉइंट्स हैं वो A T N T dot com के ही है, ठीक है। आप देख रहे हैं A T N T dot com, A T N T dot com. So this way you have enumerated new sub domains, new end points, ठीक है, न्यू इसको कह सकते हो एक नया वेक्टर आपने आइडेंटिफाई किया है। अब पॉसिबिलिटीज़ हैं कि यहाँ पर भी बहुत सारी चीज़ें हो सकती है। So you what you can do is आप इसको डायरेक्टली ब्रूट फोर्स करवा सकते हैं, ठीक है। तो आप इन दोनों को एक एक बार डायरेक्टली ब्रूट फोर्स करवाओ। कई बार हो सकता है उसके ऊपर अगर यहाँ पर कोई डायरेक्टरी नहीं है तो वो डायरेक्टरी यहाँ पर हो सकती है, यहाँ पर हो सकती है। लेट जस्ट ट्राई वंस, ठीक है। तो हम एक आईपी एड्रेस के ऊपर डायरेक्टरी ब्रूट फोर्सिंग करवा लेते हैं अभी के लिए, ठीक है। तो मैं ये सब क्लियर कर देता हूँ और मैं यहाँ पर डायरेक्टरी ब्रूट फोर्स करवाऊँगा हमारे एक आईपी एड्रेस को। अरे भैया यू कहाँ है, ये रहा, मैं इसको करवाऊँगा। Let just wait for it, क्या रिजल्ट देता है देखते हैं। मुझे लग रहा है कुछ अलग देखने को मिल सकता है और नहीं भी मिला देन इट्स ओके, हमारे पास और आगे बढ़ने के तरीके हैं, but let just give it a time, देखते हैं ये क्या हमको रिजल्ट्स देता है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं हमारी जो डायरेक्टरी ब्रूट फोर्सिंग है वो खत्म हो चुकी है और हम लोगों को यहाँ पर अप्रॉक्सीमेटली सेम रिजल्ट देखने को मिल रहे हैं, बल्कि एक फ़र्क है कि यहाँ पर proxy dot pack two hundred okay नहीं बल्कि four zero three forbidden आया है, ठीक है। पिछली बार जब प्रॉक्सी डॉट पैक आया था वो आया था वन थर्टी बाइट लिखा है ना, इससे ज़्यादा आया था वो, ठीक है, वन थर्टी बाइट नहीं था जहाँ तक मुझे याद है, और टू हंड्रेड ओके था, तो कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं है, ठीक है। तो हम एक बार ट्राई करते हैं प्रॉक्सी डॉट पैक यहाँ पर, लेट्स सी क्या हमको देखने को मिलता है, ठीक है। प्रॉक्सी डॉट पैक मैं ट्राई करूंगा। सो आप देख सकते हैं प्रॉक्सी डॉट पैक के ऊपर यहाँ पर जो रिजल्ट आपको देखने को मिला था वो रिजल्ट यहाँ पर आपको देखने को बिल्कुल भी नहीं मिला है, ठीक है। यहाँ पर और यहाँ पर चीज़ें अलग है, तो पॉसिबिलिटीज़ हैं। इसको एक बार हम व्यू पेज सोर्स कर लेते हैं। पॉसिबिलिटीज़ हैं, कई बार ऐसे पेज के ऊपर आपको यहाँ पर कुछ और देखने को मिल सकता है, ठीक है। इसका भी व्यू पेज सोर्स करता हूँ, देयर इज़ नथिंग मोर, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ हमको नया देखने को नहीं मिला, लेकिन प्रॉक्सी डॉट पैक यहाँ पर और वहाँ पर अलग अलग बिहेव कर रहा है, तो ये भी आपके लिए एक छोटी सी कहीं ना कहीं पर आगे चल के मदद करने वाली हिंट हो सकती है। Please note down in your notes, ठीक है। आप देख सकते हैं हम कैसे एक के अंदर एक घुस के डीप होते जा रहे हैं। आप बस ऑब्जर्व करो चीज़ों को जो हमने किया है, अभी तो और आगे कर रहे हैं हम, ठीक है। तो हम लोग अब क्या कर सकते हैं, हमने डायरेक्ट ब्रूट फोर्सिंग करवा लिया, हमको कोई रिजल्ट नहीं मिला, ठीक है। तो हमारा एंड आईपी एड्रेस है वो ये है, हम यहाँ पर पहुँचे हैं, इसके ऊपर हमने डायरेक्ट ब्रूट फोर्सिंग करवाया, शायद इसके ऊपर कुछ और देखने को मिल जाए, मैं अभी करवाऊंगा नहीं, वीडियो लंबी हो जाएगी, बट आप कर सकते हैं इस चीज़ें, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, हम आगे क्या कर सकते हैं, let me just try doing Nmap, ठीक है। तो मैं एनमैप चलाता हूँ इस आईपी एड्रेस के ऊपर, ठीक है। तो मैं इसको क्लियर करता हूँ, ठीक है, और मैं इस आईपी एड्रेस के ऊपर एनमैप चला कर देखता हूँ। एनमैप मैं चलाऊंगा यहाँ पर एग्रेसिव और सारे पोर्ट्स को मैं स्कैन करवाऊंगा, ठीक है। सो मैं इसको अब एंटर करता हूँ और let just give it a time. तो ये स्टार्ट हो चुका है, इसको टाइम देते हैं, जैसे ही खत्म होता है आई विल सी यू. तो यहाँ पर जो हमारा एनमैप स्कैन है वो बिल्कुल खत्म हो चुका है। अब देखते हैं हम एनमैप स्कैन जहाँ से शुरू हुआ उसका रिजल्ट वो ये रहा, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा रिपोर्ट जो है वो आ जाता है। पोर्ट नंबर 80 ओपन है जिसके ऊपर अपाचे H T T P D चल रहा है, दैट्स नथिंग मच, सर्वर चल रहा है, ठीक है, अपाचे का। 81 पोर्ट नंबर भी ओपन है बाय लक, और वहाँ पर भी सेम चीज़ चल रही है, तो हमारा लक फिर से ख़राब हो जाता है। 443 ओपन है जहाँ पर H T T P S चल रहा होगा और हमको ये वाला पेज देखने को मिलता है। हम लोगों ने देख लिया इस पेज को एक बार, ठीक है, कंप्लायंस डॉट एच टी एम वाला हम लोगों ने पेज एक बार देख लिया, तो कोई ज़्यादा फ़र्क इसके अंदर बिल्कुल भी है नहीं, ठीक है।
तो यहाँ पर हमारे पोर्ट्स जो हैं वो तो सारे बंद ही है, कोई ज़्यादा फ़र्क इसमें दिख नहीं रहा हम लोगों को। तो पोर्ट्स को मारते हैं गोली, नीचे चलते हैं, हम लोगों को यहाँ पर कुछ और इन्फॉर्मेशन देखने को मिलती है, जैसे कि कौन सी ऑपरेटिंग सिस्टम वगैरह चल रही है, ठीक है। सो वो आप देख सकते हैं, बहुत ही कॉमन चीज़ है ये तो, ऑपरेटिंग सिस्टम कौन सी है कौन सी नहीं है। बट जैसे ही मैं नीचे आता हूँ मुझे यहाँ पर इसका ट्रेस रूट देखने को मिलता है। ट्रेस रूट का मतलब क्या है कि भाई हमारे कंप्यूटर से ये जो सर्वर हमने स्कैन करवाया वहाँ तक पहुँचने में कहाँ कहाँ से हमारा इंटरनेट गुजर रहा है, जिसको कहते हैं ट्रेस रूट, ठीक है। तो ट्रेस रूट के अंदर हमारा जो आईपी एड्रेस होगा, ठीक है, तो मेरा जो आईपी एड्रेस है वहाँ से शुरू होता है चीज़ें, ठीक है। मैं यहाँ पर वीपीएस यूज़ कर रहा हूँ लिनोड का, ठीक है। तो मेरा जो आईपी एड्रेस है वहाँ से शुरू होते होते हमारे मेन आईपी एड्रेस तक पहुँचा ये, ठीक है, हमारा मेन आईपी एड्रेस ये रहा, यहाँ तक जब ये पहुँचा तो वो कहाँ कहाँ से गुजर के गया। तो इस दौरान हम लोगों को और कुछ नई चीज़ें डिस्कवर होती है और कुछ नए वेक्टर्स डिस्कवर होते हैं, जैसे कि ये, जैसे कि ये, ठीक है। यू कैन सी हमको एक यहाँ पर नया आईपी एड्रेस देखने को मिलता है, राइट। तो हम एक काम करते हैं, हम इनमें से कुछ कुछ चीज़ों को फिर से बार ट्राई करके देखते हैं, पॉसिबिलिटीज़ हमको वहाँ पर कुछ इंटरेस्टिंग और देखने को मिल जाए। Let me just try this one, ठीक है। इसको मैं पहले एक बार पिंग करवाऊंगा, तो मैं इसको करवाऊंगा पिंग और एंटर करता हूँ। लेट जस्ट सी ये काम करता है नहीं करता है, ठीक है। तो नॉट वर्किंग, लेकिन हम एक बार इसको विजिट करके ज़रूर देखेंगे। तो मैं इसको करता हूँ विजिट, लेट जस्ट सी यहाँ पर अगर हमें कुछ इंटरेस्टिंग देखने को मिल जाए। पॉसिबिलिटीज़ हैं क्योंकि A T N T dot net है तो ये भी ए टी एन टी का ही सब डोमेन होता है, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ मेरे को देखने को अभी हाल फिलहाल देखने को नहीं मिल रहा है। मैं एक बार आईपी एड्रेस को भी स्कैन करवाता हूँ, पिंग करवाता हूँ, मैं जो भी है वो रॉ कर रहा हूँ आपके सामने, मुझे भी नहीं पता क्या हो सकता है क्या नहीं हो सकता है, ठीक है। तो कोई भी फ़र्क हमको यहाँ पर देखने को नहीं मिलता है, but let just try with something else, ठीक है। तो हम इस आईपी एड्रेस को पकड़ते हैं, 202 है। मुझे एक चीज़ पता चल रही है कि भाई रेंज देखो आप लोग, ठीक है, one two two, one two two one three five ninety eight, तो ये एक रेंज है, ठीक है, यहाँ तक की रेंज है और ये हो सकता है और इस तरीके के टोटल 256 और आईपी एड्रेस हो सकते हैं। इससे मुझे रेंज पता चलती है इस चीज़ की, ठीक है। जिनको समझना है वो समझ गए होंगे। तो एक काम करता हूँ, मैं इसको पिंग करवाता हूँ। ओके, मैंने डॉट आगे लगा दिया, इसको पिंग करवाएंगे, रिक्वेस्टेड टाइम आउट, ठीक है। हम और नीचे आ जाते हैं, इसको करवाते हैं ping, let just ping this. कुछ अगर देखने, कुछ भी नहीं देखने को मिल रहा है तो यहाँ पर कोई भी रिजल्ट नहीं है। अब एक बार मैं इसको भी करवाता हूँ, I will try each and everything, आप सारे करें, मैं तो बस वीडियो के लिए कर रहा हूँ यहाँ पर चीज़ें, ठीक है। एक बार विजिट करके भी देख लेते हैं। तो इसको विजिट भी हम कर रहे हैं तब भी कोई हमको नई चीज़ देखने को बिल्कुल भी नहीं देखने को मिल रही है यहाँ पर। तो मुझे लगता है यहाँ पर कोई और इसके अंदर नई चीज़ नहीं है, लेकिन आप एक काम कर सकते हैं अब, ठीक है। आप क्या कर सकते हैं, आप इन सब का एनमैप कर सकते हैं, ठीक है, इन सब का एनमैप कर सकते हैं, कोई और पोर्ट्स ओपन हो सकते हैं, ठीक है। तो मेरा जो मेन मकसद था इस वीडियो में आपको बताने का वो मैंने अभी तक कन्वे कर दिया आप लोगों को। मैं यही बताना चाहता था कि आप कैसे और अंदर घुस सकते हैं, नए नए वेक्टर्स को निकाल सकते हैं, क्योंकि ये वेक्टर्स किसी ने निकाले नहीं होंगे आज तक। आपने निकाले तो आपको इसके ऊपर बग मिलने के चांसेस बढ़ जाते हैं। जो बड़े बड़े हंटर्स हैं वो यही करते हैं, दे डिस्कवर न्यू थिंग्स और उसके ऊपर वो अपनी हंटिंग करते हैं, क्योंकि जो ऑप्शनल चीज़ें हैं जो बाहर पड़ी हुई है पब्लिक के लिए, वहाँ पर तो बहुत सारे लोग एक साथ कंपटीशन में चीज़ें कर रहे हैं। तो अगर आप इन सबसे बाहर हट के आगे बढ़ना चाहते हैं, you can try this type of techniques, आप डीप में घुस सकते हैं। देखो मैंने एक और चीज़ ऑब्जर्व करी जो मैं बताना भूल गया, मैं अभी इसको क्लियर कर देता हूँ क्योंकि ज़्यादा है नहीं इसके अंदर, ठीक है। मैं एक चीज़ आपको दिखाता हूँ, जब हमने इसको एन एन एस लुकअप करवाया था, ठीक है, मैं एक बार एन एस लुकअप करवाता हूँ। तो जब मैंने इसको एन एस लुकअप करवाया था, मुझे आई पी एड्रेस की दो रेंज देखने को मिली थी, एक 96 और एक 40। मतलब कि रेंज क्या होता है, बहुत ही सिंपल चीज़ होती है, आप लोगों ने देखा होगा ना ऐसा, ठीक है, यहाँ पर डॉट होता है फोर्टी डॉट ज़ीरो डॉट, यहाँ पर अब आप लोगों ने देखा होगा ऐसा लिखा हुआ होता है 28, 24, इस तरीके की चीज़ आप लोगों ने देखी होगी। तो मुझे दो रेंज दिख रही है, तो यहाँ पर ऐसा हो सकता है zero one, zero two, zero three, zero four, five, six, seven, इस तरीके के टोटल 256 तक के आईपी एड्रेस हो सकते हैं इसकी रेंज में, पॉसिबिलिटीज़ हैं। तो मैं अब उस रेंज को भी पिंग करवा सकता हूँ पैरेलल की मदद से। पैरेलल टूल की वीडियो मैंने बता रखी है जिसके अंदर आप एक साथ सारे रेंज को भी पिंग करवा सकते हैं। वो वीडियो मैं आपको आई बटन में दे दूँगा, आप वहाँ पर देखिए कि कैसे हम एक साथ बंच में चीज़ें कर सकते हैं। और एक मुझे रेंज यहाँ पर देखने को मिलती है, ठीक है, तो और दो रेंज मैंने डिस्कवर करा और इस दो रेंज के अंदर और आईपी एड्रेस हो सकते हैं और नए नए वेक्टर्स हो सकते हैं। तो इस तरीके से आप बग हंटिंग के डीप में घुस सकते हैं। तो आई होप आप लोगों को इस वीडियो से बहुत कुछ देखने को मिला होगा। ये आगे चल सकता है, चल सकता है, एक के बाद एक के बाद एक के बाद एक के बाद एक चीज़ें होती रहेगी, होती रहेगी, होती रहेगी, एक एंड पॉइंट तक आप पहुँच सकते हैं, नई नई चीज़ों को डिस्कवर कर सकते हैं। अगर वीडियो आप लोगों ने यहाँ तक देखी, मेक श्योर आप कमेंट में जाकर बताएं कि वीडियो आपने देखी और ऐसी और वीडियोस चाहिए आप लोगों को, और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करो, तब जाकर मैं ऐसी और वीडियोस बताऊंगा मेरे रियल एक्सपीरियंस से। तो फिलहाल इस वीडियो के लिए इतना ही रखते हैं। आई होप आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। मेक श्योर आप चैनल को सब्सक्राइब कर ले। मिलूंगा मैं आप लोगों को अगली वीडियो के अंदर, तब तक के लिए स्टे सिक्योर गाइस।